हलो एंड वेलकम फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्मन मोहन स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक और डिजिटल क्लोग बनाना सिखाऊंगा सबसे पहले मैं आपको जो भी क्लोग बता रहा हूँ यह मेरे एक्जिस्टिंग क्लोग है जिसकी DIY किट मैं सेल करता हूँ आप खुदी से खरीद कर बना सकते हैं ठीक है आज के वीडियो में हम इसी को नेक्स लेवल पर लेके जाएंगे देखिए अभी जो करेंटली जो घड़ी है न देखिए कंप्लेट बोडी के साथ है चार डिजिट में है और यह विदाउट आर्टीसी है ठीक है अब इसी क्लोग को मैंने आर्टीसी पर भी बनाना सिखाया है इसी किट को इतना डवलप कर दिया था कि यह सिक्स डिजिट पर और आटीसी के साथ चल सकें कंप्लेट बोडी के साथ अभी एक अवेलेबल आप चाहें तो पर्चेस कर सकते हैं देखिए इसमें जो है बीप भी है अलाम भी है डेट भी यह शो करती ठीक है और इसमें जो हमने एलेडी से सेवन सेग्मेंट बनाए हैं और डेफिनेटल यह रिमोट कंट्रोल है जिससे इसमें टाइम सेट किया जा सकता है डेट सेट किया सकता है और अलाम सेट किया जाता है ठीक है काफी अच्छा इनका ब्राइटनेस लेवल इसके ब्राइटनेस को भी रिमोट से कंट्रोल किया जा सकता है सिक्स डिजिट में इस किट को इतना इसको जो है हम ब्रेक करके छे डिजिट का बना सकते हैं एड डिजिट का बना सकते हैं इसमें माइक्र कॉंट्र लगा सकते हैं इसमें आट इसी लगा सकते हैं सारी फैसलिटीज हैं पीसी बीस में आप अगर चाहें एक्सपरिमेंट के लिए तो यह पीसी बीस भी पर्चेस क तो इसी को हमने जोड किए इस तरह से 6 डीजिट वाला क्लोंक बनाते हम 8 बिजिट वाला बना सकते है'm ग्लिट में हम डेट डायस्ट और इयर इस तरह से शो कर सकते हैं बहुती सलिम promiseी भी ए और में जो है इस तरह से सेवन सेग्मेंट बनेंगे बहुत ईजीली बन जाएंगे और फिर जो नॉर्मल जो है आप साइस देख सकते यह विदावड आए थीछेवालीए इसका आफ करने और इसका टाइम जीरो हो जाता है जो बनाएंगे वह शुरुवात में हम परोग्रामिंग भी सिखेंगे बीडावर्व्डियुवाली की प्रोग्रामिंग हम सिकेंगे उसको और नेक्स ेवल यह DIY किट जो है अगर आप पर्चेस करना चाहते तो कर सकते क्योंकि अगर आप पूर नेक्स लेवल की क्लोग बनाना चाहते तो उससे पहले आपको बैसिक क्लोग बनानी आनी चाहिए ठीक है तो आप यह किट मुझसे पर्चेस कर सकते ठीक है और लिंक लिस्क्रिप्शन क्लोग बनाएंगे जिसमें रेडिमेट 7 Sunny nda लगाएंगे और मोर और मोर इन इंफोरमेशन ही है मतलग हमें form का जाइए कि एर भी चाहिए मन्त भी चाहिए और डेट भी चाहिए सम एट टाइम ठीक है कैसे मैं बताता हूं देखिए इसको मैं यहां से खोल रहा हूं और अभी जो हमारी कीट है वह अगर पूरी क्लोग बनती तो देखिए कितना बड़ा सरकुट होता आप देख सकते सिंपल इतना सा स प्लेट के ऊपर पूरा सरकुट बन जाएगा बस एक बैटरेस में करनेट करना है स्विच लगा हुआ है वह इतने सी पीसीबी में हमने सरकुट बना लिया था ठीक है तो इतनी ही स्पेस में मौर और इंफॉर्मेशन वाली सरकुट बनाना है कैसे बनेगी यह हम आज के वी में इतने सारे सेवन सेग्मेंट यूज करेंगे ठीक है यहाँ पर जो डो है सेकेंंड्स के लिए फिर मिनेट के लिया पिर अवर के रिए और निचे डएट ने निस suspension के लिए पे इतनी information हम श्यों करना है करके बता आइंगे सबसे पहले हमने बॉक्स ले लिया बॉक्स के बाद हमने जिरो पीसीबी उस साइस का ले लिया जो इस बॉक्स में फिक्स हो जा यह पूरी कम्प्लीट क्लोग बनाएंगे देखिए प्रोजेक्ट है काफी अच्छा है ठीक है हमने यहां पर पिछे थर्मा को लगाया ताकि प पीसीबी के उपर हमने इस तरह से सेट कर दियें सारे सेवन सेगमेंट यह इस तरह का बनेगा यह अभी मैं बता रहा हूं ऐसा यह बनेगा इस तरह से information show होगी ठीक है तो हमने सबसे पहले body का पता कर लिया अंदर PCB का size define कर लिया और कहां पर कौन सा component लगेगा वो हमने set कर लिया अब इसकी programming भी आगे आगे आपको बताऊंगा ठीक है इसमें उपर जो है न हम एक acrylic लगा देंगे black color का तो उसके पीछे से जब यह red color के शायद पांच वाय च्छटा वीडियो है ठीक है तो वह छे वीडियो भी एक बार देख लीजिएगा अगर आप प्रोग्रामिंग करके इतनी बड़ी clock बनाना चाहरे तो सबसे पहले हम छे डिजिट का time display करवाएंगे ठीक है बाद में date display करवाएंगे तो आज के वीडियो में हम six seven segment digits को multiplex करेंगे ठीक है तो multiplexing क्या होती है मैंने पिछले वीडियो में बताया है नहीं देखें तो link description box में उनको sequence में देखिएगा वीडियो को तो आपको seven segment की programming आ जाएगी multiplexing भी आ जाएगी ठीक है और साथ में मैंने RTC की भी programming बताईए RTC को बनाना कैसे उस circuit को सब्सक्राइब किया है ठीक है फिलार हम समझ लेते हैं जो seven segment होता यह a b c d e f g segment से बनता है ठीक है यह तो आपको पताईए यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर डॉट के लिए c d e मैंने माक कर रखा है कहां पर a का पीने कहां पर b का पीने ठीक है यह first video में बता दिया था अभी हमें एक simple track बिचांगे और सभी a को आपस में जोड़ देंगे यहां देख सकते हैं ठीक है यह blue कोलर का जो track है सभी a को जोड़ दिया और यह red वाले track से हमने सभी b को जोड़ दिया सभी अलग-《 color कलर से wiring कर रहा है》 सभी a को आपस में जोड़ दिया सभी b को हापस में मुल्टिपलेक्सिंग इसे ही कहते है ना सभी डी को आपस में जोड़ना है और फिर सभी ए को भी जोड़ देंगे इस तरह से ठीक है और देखिए वो जो डोट है ना उसको हमने छोड़ दिया उसकी जूरत नहीं है हमको ठीक है उसके लिए बिलिंक करने के लिए LED से एक सेग्मेंट आपस में जुड़े हुए हर एक डिजित के वी आपस में इस तरह से यह वाइरिंग करना अभी हम क्या करेंगी जो पीन से दखिए यहां पर जो यह हर एक के कौमन एनोड या कौन कैथा डिजिट जू हता सेवन सेग्मेंट कौमन होता हम काम कर रहे है ठी पिन्स के ऊपर करेंगा चाहे आड़नों उन्हों यूज करो यान उन्हों यूज करो तो देखिए यहाँ पर टू थ्री और नीचे की और फौर फाइफ शेक्स और उपर सेवन और एट है ठीक है तो इनको आड़नों की इन पिन्स पर करनेट करना है ओके और ताकि यह सिक्व थाटीन हमने किसले चोड़ा क्योंकि बीच में जो एलेडी लगेगी न जो ब्लिंक होगी उसके लिए चोड़ा है क्योंकि आड़नों में ओन बोर्ड भी एक एलेडी होती है जो पिन नमबर 13 से कनेक्टेड होती है ठीक है तो यहाँ पर हमारा सर्किट तो कंप्रीट हो गय ठीक है इसको जिरो पीसीबी पर भी बना सकते हैं यहां पर हमने मल्टी प्लैक्सिंग कर दिये यह लो वाले जो वायर है ना देखिए हर एक डिजिट का हर एक सेग्मेंट आपस में कनेक्टेड है यहां पर देखेंगे यह देखिए जुड़ा हुआ है तो यहां पर आप आपसे सारे जो हैं मल्टी प्लैक्स कर दिये गए हैं अब इसके बाद क्या करना आप देखिए कि यहां पर यह पर जो डिजिट से यह फर्स डिजिट है तो इन पर हम एक रेसिस्टर जैसा की सर्किल डाइगराम में बताया था उसके तुर जोड़ेंगे और फिर प्रोग् इसका लिंक डाउन्डोड लिंक मिलेगा ठीक है अभी देखिए यहां पर इंटीजर वेल्यू लिए है एक्चल में जैसे ए और बी है तो यह और बी क्या है जिसे एच एच को अगर दो पार्ट में डिवाइड करते हैं तो 12 में से जो है वन बन जाएगा बी जो है वो टू बन जाएगा ऐसे उनको अलग अलग डिस्प्ले करेंगे हर एक डिजिट पर हमने के इंट वेल्यू लिए आई जो की है वेल्यू थ्री दिया हुआ ठीक है बताऊंगा किसलिए यहां पर इन लाइन की जूरत नहीं हटा देता हूं ओके यहां पर देखिए यहां पर हमने से चेंज करते हैं यहां पर चेंज कर दीजिएगा कोई दिक्तत नहीं है डिजिट वन नाइन पर है फिर ट्री इलेवन पर है डिजिट फॉर्टिन पर है ठाटिन मैंने बताया था हमने डोट के लिए छोड़ा है यहां नीचे आप देख सकते हैं यहां पर वैसे एक बात है क अब देखी नहीं होगी तो मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था अभी फिर बता रहा हूं जो होता है इनलोग जीरो फॉर्टिन होता है इसी तरह से सिक्सिंट नाइटीन तक पिन सवेलेबल होती है आडिनो में तो अब देखिए पिन नमबर ठाटिन पर हमने डोट क इसले करना है तो यहां पर वॉट्ट सेट अप में हमने जितने भी सेग्मेंट से बिसे डीफ़ जीन बिंदेक्लियर किया और सभी डिजिट पिन को भी आउटप्ट पिन डेक्लियर किया है औगे इसके बाद हम यहां पर जो है सीरिल मोनेटर एक बगेन कर रहे है ना 9600 इस यह क्य mandar करें एच यह करेंगा है है क्या एच है Pen ट तो तो एक बार होगा मतलब एक क्या हो गया ठीक है उसी थरह से चलिभन पर होने के बाद मोड आंकर मतलब 17 सरसे डिवाइड होने के बाद यहां तो बचेगा न तो वह बी हो गया उसी तरह से mm को भी दो पार्ट में डिवाइट कर देंगे और एसे को भी दो पार्ट में डिवाइट कर देंगे तो a b c d e f यहाँ पर छे डिजिट आ गए है ओके तो लाइट ए ए हलाइट ए मतलब जब हम a को यहाँ पर डिस्पले न इसब करेंगे यहहाँ पर पहला वाण करना है तो क्या करेंगे हम यहाँ पर यहाँ जो क्यों है यूजा रखेंगे बाकि सब सब को आफ नहीं आफ और 144 होगा वहीं होगा आउन क्योंकि हमने जो यह यूज किया ना seven segment digits यह common cathode type है तो यह low पर on होगा और high पर बंद हो जाएंगे ठीक है तो यहाँ पर पहला digit on किया हमने फिर उसके बाद क्या करेंगे दूसरा digit on करेंगे यह पहला digit on हो जाएगा जब A डिस्पले होगा ठीक है यह function है light A यह function क्या से काम करेंगा वह भी मैं बता होगा तो अभी हमने क्या किया है पहला digit on किया उस पर A की value डाली है ठीक है उसी तरह से जब B की value डालेंगे तब दूसरे digit को on रखेंगे बाकी सब बन और जब C की value डिस्पले करेंगे तब हम केवल 3rd digit को on रखेंगे बाकी सब off है high का मतलब off, low का मतलब on है न तो इस तरह से हम एक एक डिजिट को one at a time on करते जाएंगे और अलग-अलग values इस पर run कराएंगे तो इस तरह से जो है यहाँ पर हम जो है multiplexing इसे ही कहता है मैंने पिछले वीडियो में बताये था ठीक है वन बाई वन एक डिजिट को on करेंगे लेकिन इतना fast on करेंगे हमें लगेगा सारी 6 की 6 values at a time glow हो रही है तो अब यहाँ पर light number function जो है न वहाँ पर चल रहा ध्यान से देखिएगा high का मतलब क्या है सेग्मेंट on है और low का मतलब सेग्मेंट आफ है ठीक है तो अगर जो a की value है वो 0 है मान लीजिए जीरो है तो इस तरह का सेग्मेंट चलेगा मतलब यह सारे ओन और बीच वाला लास्ट वाला सेग्मेंट जी आफ रहेगा अभी हमने जो उपर दिया था ना कमंड लाइट नंबर ए तो वह ए पर जीरो है तो वह जीरो हो यहां पर फॉर फाइट सिक्स जो भी नंबर होगा उसके उनो में कर सकता है यूनो में 8 Megas निकलकर आप 8 Megas को आपने PC-B पर लगा लेंगे या फिर हम आडिनो ७ी अपलॉड कर सकते हैं ठीक है मैं दोनों तरह से इसको 0 PC-B के ओपर ब्ηड़ ब्रेडवार्ट चयृँ के उपर पर भी बटाऊंगा देट में यहां से और यहां पर मैं नंबर देता हूं वन टू एम में थ्री फॉर और यहां पर फाइव सिक्स देता हूं ठीकिए अभी यह कोड जब मैं अपलोड करूंगा यहां पर बटन दबाया आप देखेंगे जैसे यह कोड अपलोड होगा तो यहां पर यह वैल्यू स्टेंग जाएगी मतलब हमने क्या किया है हमने मल्टिप्लैक्सिंग कर दिये और जो डिजाइड नंबर है वह यहां पर डिस्प्ले होंगे इससे हम वैसे स्कॉर बोड भी बना सकते मान लीजे तीम तीम से जो कोई भी कुई कुईशन खेल रही है जो भी कुईशन है तो हम यहां प इस तरहietetाएं किक्या तो यहां पर मैं कोई और यहां बिवर डालता हो आख है टॉप franchement bright को ऍेशन हो बढ clot shifts उसे कर रहे हैं Arduino की मदद से और जो भी desired number है उसको हम यहाँ पर display कर सकते हैं यह देखे 93 display हो रहा है ठीक है उसी तरह से x equals to x plus 1 का formula अगर लगाते हैं तो यहाँ पर हर बार seconds जो है बढ़ते जाएंगे हर second बात seconds की value बढ़ती जाएगी और फिर अगर हम इसमें function डाल देते हैं if condition लगाते हैं अगर 60 से उपर हो जाते हैं जा 59 से उपर हो जाते हैं तो minute को बढ़ा दो और वापस seconds को zero कर दो तो उस तरह से minutes भी बढ़ते जाएंगे तो फिलाल यहाँ पर देखिए हमने circuit पूरा बना दिया यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह सरकिट जैसा मैंने बताया था ना ग्राफिक्स में बिल्कुल वैसी वाइरिंग की गई है yellow जो है multiplexing की गई है segments की और यहाँ पर जो यह brown वाले हैं इस से हमने 8 Mega से यह जोड़े हैं जो भी पीन नमबर लिखा वा था उससे हमने आईसी से जोड़ रखा है और जो blue वाले हैं यह सारे जो है इसके digits के हैं डिजिट आप देख सकते हैं यह वाला पीन नमबर वन है फिर 23456 तो पीन नमबर वन को हमने connect किया 9 से 10 11 12 और 13 पर तो हमने डोट connect करने है ठीक है तो 14 पर जो है 5 और फिर 6 जो है 15 पर है ओके तो इस तरह से हमने जो है इसकी wiring कर दी है अब code जो है वो upload होने के बाद हमने देख लिए किस तरह से display होता है ठीक है तो एक बार इसको power देकर मैं आपको चला के बताता हूँ अभी हमने इस वाले code में केवल 00 ही रखा है तो यहां पर जो है सभी पे डिजिट्स पे 00 आ जाना चाहिए ठीक है इसके बाद हम इसमें जो है code को थोड़ा modify करेंगे और उसमें number values जो है automatic increasing करेंगे x equals to x plus 1 वाला तो हर second में जो है seconds की value बढ़ती जाएगी ठीक है तो उतना करने से यह एक clock की तरह चलने लग जाएगा और फिर जो है बीच में जो dots रहेंगे उसका भी हम यहां पर blinking का code डालेंगे कि उसको भी हर second में on होना है फिर आफ होना है तो देखिए यहां पर हमने यह programming कर दिये और यह जो है अभी देखेंगे जो है minutes increase हो जाएंगे उसके बाद जो है वो minutes 59 से उपर हो जाएंगे तो यहां पर hours चेंज होने लग जाएंगे ठीक है बहुत ही simple coding है मैंने आपको समझा दिया है ने six digit बना दिया है और हम अगर यही कोड जो है आडिनो में अच्छा यह जो seconds जो increase हो रहे है ना यह वाला कोड में ने डाउनलोड में नहीं दिया इसका hex code दिया है hex code कैसे upload करना है उसके उपर वीडियो बता रखा है तो वह जब बनाएंगे ना तो आप इस तरह की clock बना लेंगे देखिए portable clock बन गई है हमारी बोडी के साथ बनी है पूरी fiber body के साथ इसके उपर ब्लेक कलर का हम यहां पर acrylic लगाएंगे बहुत क्या ही लगेगी अच्छा अरिया भी बिना RTC के चलते हम इसमें RTC भी लगा सकते जो आगे आने वाली वीडियो सिरीज में बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में मतलब RTC के साथ इससे कैसे चलाना है और डेफिनेटली इसमें values चेंज करने लिए टाइम सेट कैसे करेंगे सेट करने क्लिए आप जानते आया रिसीवल में केवल एक पिन लगानी रहेगी ठीक है अच्छा है इसमें हम जो है डेट भी डिस्प्ले करेंगे चार डिजिट में इसम का इयर डिस्प्ले होगा फिर दो डिजिट में इसका मंत डिस्प्ले होगा और दो डिजिट में इसका जो है डेट डिस्प्ले एफ और वह भी इसमें यूज हो जाएगा ओके लेकिन मैं बताऊंगा अगले वीडियो में ठीक है से सब्सक्राइब जब बताऊंगा कि यह भी साथ में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं